नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। jaunpur Jila_Panchayat_Adhyaksh_चुनाव के लिए बुधवार से नामांकन फॉर्म की बिक्री शुरू हो गई। पहले दिन सपा प्रत्याशी nishi yadav ने दो सेट में नामांकन फॉर्म खरीदा है। नामांकन 26 जून को सुबह 11 बजे से 3 बजे तक होगा। नाम वापसी 29 जून व 3 जुलाई को मतदान व मतगणना होगी। यह सभी नामांकन, मतदान व मतगणना प्रक्रिया कलेक्ट्रेट स्थित जिलाधिकारी कोर्ट में होगा। चुनाव के लिए नामांकन फॉर्म 26 जून को नामांकन के दिन तक प्राप्त किया जा सकता है। जिला निर्वाचन अधिकारी मनीष कुमार वर्मा ने चुनाव के लिए दो एआरओ को तैनात कर दिया है। इसमें अपर जिलाधिकारी भू राजस्व राजकुमार द्विवेदी, अतिरिक्त डिप्टी कलेक्टर संजय मिश्रा हैं। प्रत्याशियों को नामांकन फॉर्म पंद्रह सौ रुपये में दिया जा रहा है। नामांकन के लिए सामान्य वर्ग के प्रत्याशी की जमानत राशि दस हजार रुपये है। इसका बैंक में चालान जमा कर रसीद लगानी होगी। महिला व आरक्षित वर्ग के प्रत्याशी के लिए यह जमानत राशि पाँच हजार होगी। तिरासी जिला पंचायत सदस्यों की फोटोयुक्त मतदाता सूची तैयार हो गई है। हालांकि मतदान के समय इन्हें वोट डालने के लिए अपना प्रमाण पत्र भी साथ लेकर आना होगा। नामांकन के समय प्रत्याशियों को ग्रामीण बैंकों से बकाया न होने का नो ड्यूज प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जिला पंचायत सदस्य के विजेता का प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी, दो फोटो के साथ हलफनामा देना अनिवार्य होगा। नामांकन में प्रत्याशी के साथ एक अनुमोदक व एक प्रस्तावक साथ रहेंगे। यह दोनों ही जिला पंचायत सदस्य होंगे। चुनाव आयोग ने पहली बार जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में प्रत्याशी के खर्च की सीमा निर्धारित की है। अब कोई भी प्रत्याशी चार लाख से अधिक खर्च नहीं कर सकता। वहीं ब्लॉक प्रमुख के चुनाव में प्रत्याशी दो लाख तक ही खर्च कर सकते हैं। पहले दिन दो नामांकन फार्मों की बिक्री हुई। इस बाबत जिलाधिकारी का कहना है कि पहले दिन दो नामांकन फार्मों की बिक्री हुई है। नामांकन के मद्देनज़र बैरिकेडिंग व बल्लियों को लगाने का कार्य एक दिन पहले किया जाएगा। नामांकन के समय कोरोना से सुरक्षा के सारे उपाय किए जाएंगे। किसी प्रकार के भीड़ व जुलूस पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।